दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। पचास तरह की वैकेंसी का नया कैलेंडर आ गया है तो चलिए फटाफट नया कैलेंडर देखिए। सभी भर्ती के बारे में यहाँ से आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाला है। तो चलिए फटाफट ऑफिशियल कैलेंडर देखिए। ये रहा दोस्तों आपके सामने ऑफिशियल कैलेंडर और यहाँ पर आप डेट भी देख सकते हैं। आज ही के डेट में यह कैलेंडर जारी किया गया है। ऑफिशियल साइट से कैसे डाउनलोड करना है इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे, आप खुद से भी डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा कुछ परीक्षाओं के बारे में, जैसे विज्ञापन संख्या ग्यारह दो हज़ार बीस है असिस्टेंट प्रोफेसर इलेक्ट्रिकल का। टोटल नंबर ऑफ सीटों की संख्या यहाँ पर है, डेट यहाँ पर है, प्रीलिम्स का रिजल्ट का डेट है, इसके बाद मेंस का डेट है, रिजल्ट का डेट है, इंटरव्यू का डेट है, फाइनल रिजल्ट का यहाँ पर डेट है। तो यहाँ पर देखिएगा टीबीडी, यहाँ पर एक नया चीज़ इस बार टर्म यूज हुआ है। तो टीबीडी के बारे में यहाँ पर है टू बी डिसाइडेड, यानी इस पर बाद में निर्णय लिया जाएगा क्या कुछ यहाँ पर रिजल्ट का डेट रखा जाएगा। तो इंटरव्यू की प्रक्रिया भी 11 नवंबर 2022 को कंप्लीट किया गया है। अब फाइनल रिजल्ट आना है तो जल्द ही इसको घोषित कर दिया जाएगा। इसके बाद लेक्चर से संबंधित है तो इस पर भी टीबीडी है। इसके बाद यहाँ पर लेक्चर सीएससी कंप्यूटर साइंस से संबंधित, तो यहाँ पर 6 जनवरी 2023 को फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा। तो शुरू में आप देखिएगा प्रोफेसर से संबंधित है और आप सभी ये जानना चाह रहे होंगे कि अड़सठ bpsc पीटी का क्या डेट रखा गया है, डेट में बदलाव हुआ है या नहीं। तो चलिए सभी चीज़ों के बारे में फटाफट देखिए और अन्य परीक्षाओं के बारे में। यहाँ पर देखिएगा प्रोफेसर से संबंधित है और ये सब भर्ती 2020 में आई है, तो सभी का यहाँ पर डेट आप सारा कुछ देख सकते हैं। ज़्यादातर का डेट यहाँ पर जनवरी फरवरी रखा गया है और ये सब भर्ती प्रक्रिया इंटरव्यू ये सब चरणों में है और जल्दी इसको फाइनल कर लिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा एक और भर्ती assistant public sanitary waste management officer दो सौ छियासी पदों पर भर्ती आई थी। एग्जाम जो है 12 नवंबर 13 नवंबर को लिया गया, 10 जनवरी को रिजल्ट दिया जाएगा और इसके बाद 27 जनवरी 2023 को फाइनल रिजल्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद। इसमें एक ही एग्जाम का चरण है, इसलिए इंटरव्यू ये सब चीज़ें नहीं है। इसके बाद आप देखिएगा डेंटिस्ट के बारे में, और आप ये भी जानना चाह रहे होंगे कि अड़सठवीं bpsc अभी जो फॉर्म भरवा रहा है तो कितना फॉर्म फिलअप हुआ है। तो दोस्तों फॉर्म बहुत कम फिलअप हुआ है, पिछली बार के कंपेयर में देखिएगा तो चार गुना कम फॉर्म फिलअप हुआ है, बहुत ही कम। और इतना कम bpsc के इतिहास में कभी भी फॉर्म फिलअप नहीं होता था, हर बार बहुत अधिक फॉर्म फिलअप होता था। जितना इस बार हुआ इससे ठीक दोगुना तिगुना मिनिमम फॉर्म फिलअप होता ही था। तो बहुत कम फॉर्म फिलअप हुआ, इसके बारे में भी आप लोगों को बताने वाले लास्ट डेट क्या है। प्रिंसिपल का यहाँ पर देखिएगा तो 10 जनवरी 2023 को फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा और यहाँ पर डायरेक्टर से संबंधित अलग-अलग विभागों का पोस्ट है। इसके बाद प्रोजेक्ट मैनेजर, इसके बारे में भी आप सभी जानना चाह रहे होंगे, तो 25 मार्च 2023 को जारी किया जाएगा और यहाँ पर रिजल्ट दिया गया ये सब चीज़ें। अब मेंस का डेट यहाँ पर है, फिर मेंस एग्जाम ये सब चीज़ें होगा, इंटरव्यू। ऑडिटर, तो ऑडिटर का यहाँ पर रिजल्ट पब्लिश 24 जनवरी को किया गया है।
इसके बाद यहाँ पर चार नवंबर 2022, चार नवंबर 2022 को ये जो डेट है दोस्तों मेंस का डेट है और इसके बाद तीन मार्च 2023 को रिजल्ट दिया जाएगा, फिर 16 मार्च से इंटरव्यू, इकतीस मार्च को भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी। जिला कला एवं संस्कृति पदाधिकारी अड़तीस पोस्ट है, तो इसका भी प्रक्रिया देखिएगा तो अप्रैल का रखा गया, फाइनल रिजल्ट अट्ठाईस अप्रैल को जारी हो जाएगा। अब एलडीसी का, तो एलडीसी का रिजल्ट का आपका इंतजार खत्म हो गया। टाइपिंग में आप सभी मिशन मोड में लग जाइए, टाइपिंग का डेट आ गया बीस दिसंबर को, इसी महीने रिजल्ट आने वाली है। बीस नवंबर को यहाँ पर एग्जाम ये सब चीज़ें लिया गया था। टाइपिंग जो है पाँच जनवरी 2023 से, तो एक ही दिन टाइपिंग लिया जाएगा। कैंडिडेट बहुत कम है, चौबीस है, तो बहुत कम इसमें रिजल्ट भी दिया जाएगा। इसके बाद पंद्रह जनवरी 2023 को फाइनल रिजल्ट जारी हो जाएगा। ये जो भर्ती है बीपीएससी ऑफिस के लिए स्पेशल है। और दोस्तों अगर आप असिस्टेंट पोस्ट के लिए फॉर्म भरे हैं तो एप्लीकेशन पर असिस्टेंट पोस्ट के लिए स्पेशल तैयारी के लिए कोर्स भी उपलब्ध है। जाइए फटाफट आप सभी जुड़ जाइए। इसमें आप लोगों को प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट साथ ही संपूर्ण तैयारी भी हो जाएगा। कोर्स का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप एप्लीकेशन इंस्टॉल करके लॉगिन कीजिएगा। कोर्स का बैनर दिखेगा bpsc असिस्टेंट कोर्स, तो उसको ज्वाइन कर सकते हैं। अब यहाँ पर सबसे जो भारी भर्ती देखिएगा बीपीएससी में, तो हाल फिलहाल में तो चालीस हज़ार पाँच सौ छः पदों पर ये है। प्रधान शिक्षक हेड टीचर का है। इसमें क्या हुआ है कि 22 तारीख को, इसी महीने 22 दिसंबर को परीक्षा होने वाली थी, लेकिन कोर्ट का डिसीजन ये आया कि ये जो नियमावली है वो नियमावली ही सही तरीके से नहीं है, तो इसको लेकर सारा कुछ अब डिसीजन होना है, कैसे भर्ती क्या किया जाए। भर्ती या तो रद्द होगी, नहीं तो परीक्षा प्रक्रिया इन सभी चीज़ों में बदलाव होगा। और भर्ती रद्द होगी तो फिर से यहाँ पर बीपीएससी के माध्यम से ही भर्ती आएगी, ऐसा नहीं है कि नहीं आएगी, बिल्कुल होगी, एग्जाम के आधार पर ही सिलेक्शन लिया जाएगा, लेकिन प्रक्रिया थोड़ा सा सरल करके ये सब चीज़ें करके लिया जाएगा। तो इसके बारे में अब टीबीडी आ गए, यानी बाद में इसमें डिसाइड किया जाएगा कैसे क्या होगा। इसके बाद देखिएगा अड़सठवीं कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, तो सीटों की संख्या दो सौ इक्यासी अभी है और ये सीटों की संख्या बढ़ भी सकती है। तो प्रीलिम्स का डेट जो है दोस्तों बारह फरवरी 2023 है। तो आप देखिए यहाँ पर बारह फरवरी को परीक्षा हो पाएगी या नहीं, तो कैंडिडेट की संख्या इस बार बहुत कम रहने वाली है, दो लाख से भी कम कैंडिडेट रहेंगे तो परीक्षा संभवतः ले ली जाएगी। बिहार बोर्ड का एग्जाम देखिएगा तो उस फरवरी में शुरू है, लेकिन ग्यारह तारीख तक बारहवीं का एग्जाम कंप्लीट है। ग्यारह तारीख को कंप्लीट हो जाएगा परीक्षा और बारह तारीख को कोई भी एग्जाम नहीं है। फिर बारह तारीख के बाद से टेंथ का एग्जाम शुरू किया जाएगा, तो उस दिन नहीं है। और बीपीएससी आप देखिएगा तो परीक्षा को लेकर जल्दी कंडक्ट करवाने में बहुत ज़्यादा सीरियस है, तो उम्मीद है कि इसी डेट में हो जाएगी। अगर कुछ कारणों से बिहार बोर्ड एग्जाम के कारणों से नहीं होती है तो फरवरी लास्ट में ही होगी, ये नहीं है कि बहुत अधिक समय मिलेगा। पिछली बार आप सभी देखे होंगे कि इक्कीस बाईस सितंबर को परीक्षा का डेट रखा गया था, फिर संशोधित करके इक्कीस तारीख, फिर इक्कीस को नहीं हुआ तो फिर तीस सितंबर को लिया गया, ज़्यादा समय नहीं दिया गया था। वही चीज़ें इस बार आपको होने वाला है, तो यानी फरवरी में ही परीक्षा हर हाल में होगी। और ये जो बारह फरवरी का डेट है, इसी डेट को आप पूरी तरह से कन्फर्म ही समझिए कि परीक्षा ले ली जाएगी।
रिजल्ट 27 मार्च 2023 को जारी किया जाएगा। फिर मेंस का एग्जाम 12 मई 2023 को लिया जाएगा और मेंस का रिजल्ट जुलाई महीने में आएगा। इंटरव्यू 11 अगस्त से 9 अक्टूबर 2023 को फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इसके बाद सड़सठवीं का मेंस भी होना है। सत्रह तारीख को रिजल्ट दिया गया ग्यारह हज़ार छात्रों का, तो इस डेट में कोई भी बदलाव नहीं हुआ है। उनतीस दिसंबर से परीक्षा होने जा रही है। रिजल्ट मेंस एग्जाम का 14 मार्च 2023 को आएगा। इंटरव्यू 29 मार्च से और 28 मई 2023 को यह भर्ती कंप्लीट हो जाएगी। यानी 2023 में देखिएगा तो bpsc में दो भर्ती, एक सड़सठवीं और अड़सठवीं कंप्लीट होने जा रही है। इसके बाद आप लोगों को अड़सठवीं में टोटल फॉर्म कितना फिलअप हुआ इसके बारे में भी आगे आप लोगों को बताने वाले हैं। तो चलिए सभी चीज़ों के बारे में आप देख लीजिए। और अन्य परीक्षाओं के बारे में यहाँ पर असिस्टेंट इंजीनियर सिविल से संबंधित देखिएगा तो इन सभी चीज़ों में भी टीबीडी अब आ गया। तो हो सकता है कि इन सभी भर्ती पर कोर्ट केस ये सब हो, इसलिए यहाँ पर ऐसा आया है। इसके बाद यहाँ पर सीडीपीओ, तो सीडीपीओ के बारे में और ज़रूरी नहीं है कि कोर्ट केस ही होगा, बाद में इसमें डिसीजन लिया जाएगा कि कब इसका रिजल्ट जारी करे, क्या कुछ आयोग का ये इंटरनल मैटर है, इसलिए यहाँ पर टीबीडी दे दिया गया है। तो सीडीपीओ के बारे में देखिएगा तो सीडीपीओ का जो रिजल्ट आना है, इंटरव्यू तेरह मार्च से कंप्लीट शुरू किया जाएगा और उन्नीस नौ अप्रैल 2023 को फाइनल रिजल्ट दे दिया जाएगा। चौबीस फरवरी 2023 को मेंस एग्जाम का रिजल्ट लिया जाएगा। मेंस एग्जाम ले लिया गया, मेंस एग्जाम का रिजल्ट फरवरी महीने में दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर और अन्य परीक्षाओं के बारे में आप देखिए, एपीओ परीक्षा देखिएगा तो पाँच सौ तिरपन सीटों पर यह भर्ती है, अच्छा खासा इसमें भी सीट था। तो 15 मार्च 2023 को मेंस एग्जाम का रिजल्ट आएगा। मेंस एग्जाम ले लिया गया इसी महीने, पिछले महीने नवंबर में। इंटरव्यू 11 अप्रैल, एक अप्रैल से लेकर के 26 अप्रैल तक और 16 मई को रिजल्ट दिया जाएगा। इसके बाद assistant audit officer A O, triple A O, तो यहाँ पर इसके बारे में देखिएगा आप तो मेंस एग्जाम ले लिया गया है। 24 मार्च 2023 को मेंस का रिजल्ट, 17 अप्रैल को इंटरव्यू और 16 मई से फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर असिस्टेंट टाउन प्लानिंग सुपरवाइजर के 107 सीट पर तो 9 जनवरी 2023 को परीक्षा का रिजल्ट आएगा। यहाँ पर देखिएगा एग्जाम कंडक्ट करवा लिया गया और 30 जनवरी 2023 को इसमें एक ही एग्जाम है, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा डायरेक्टर संबंधित पोस्ट है डीपीआरओ का, तो इन सभी परीक्षाओं का भी शेड्यूल आ गया फरवरी महीने में और मार्च में इसका इंटरव्यू, मार्च में फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो कुछ परीक्षाओं में दोस्तों टीबीडी इसलिए आ गया है कि इस पर बाद में डिसीजन लिया जाएगा क्या कुछ होगा। हो सकता है इन सभी परीक्षाओं पे कोर्ट केस हुआ हो, इस कारणों से यहाँ पर कि कोर्ट का जो भी डिसीजन आएगा उस कारणों से यहाँ पर बाद में दिया जाएगा डिसीजन क्या करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री और यहाँ पर कल्चरल से संबंधित जो भर्ती है ये 2014 की ही भर्ती है। तो यहाँ पर इस भर्ती से संबंधित इंटरव्यू जो है 15 फरवरी 2023 से लेकर के 17 फरवरी तक और 3 मार्च 2023 को फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा। और अभी हाल फिलहाल में देखिएगा यहाँ पर एक भर्ती आने वाली है असिस्टेंट एसोसिएट प्रोफेसर का छः सौ उनसठ पदों पर।
सुपर स्पेशलिस्ट का यहाँ पर है। तो इसका जो इंटरव्यू है 26 फरवरी 2023 से शुरू किया जाएगा। 15 जनवरी 2023 को विज्ञापन जारी किया जाएगा। और यहाँ पर देखिएगा तो 15 जनवरी 2023 को एक और भर्ती आने वाली assistant director forensic science lab के लिए 29 पदों पर। तो 24 फरवरी 2023 से लेकर के 25 फरवरी 2023 तक इंटरव्यू लिया जाएगा। इसके बाद फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर दो नई भर्ती आने वाली है और पिछला जो कैलेंडर था उसमें भी दो तीन नई भर्ती के बारे में बताया गया था, जो कि आप देखिएगा इस महीने भर्ती बीपीएससी की वेबसाइट पर आ गई है, उसके बारे में आप सभी को बताए भी थे। तो यहाँ से दोस्तों बीपीएससी में पचास तरह की परीक्षाओं के बारे में आप देख लिए। एक छः सौ उनसठ पदों पर नई भर्ती आने वाली उनतीस पदों पर आप अपनी क्वालिफिकेशन अनुसार इस पोस्ट के लिए फॉर्म भर सकते हैं। अब चलिए बात करते हैं अड़सठवीं बीपीएससी के लिए टोटल फॉर्म कितना फिलअप हुआ है। ये रहा दोस्तों बीपीएससी का ऑफिशियल साइट और फॉर्म फिलअप करने के लिए यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन का लिंक दिया हुआ है, इस टैब पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से एक नया वेबसाइट ओपन होगा, ऑनलाइन पोर्टल है बीपीएससी का। इसी वेबसाइट के माध्यम से आपको फॉर्म फिलअप करना है। अभी हो क्या रहा है कि कुछ घंटों से बीपीएससी का ये साइट खुल ही नहीं रहा है, इस वेबसाइट में कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, टेक्निकल प्रॉब्लम। तो अभी आप फॉर्म भी नहीं भर पाइएगा क्योंकि वेबसाइट ही नहीं ओपन हो रहा है। तो एक दो घंटे में या कल सुबह तक वेबसाइट सही तरीके से ठीक हो जाएगा, इसके बाद आप भर पाइएगा। तो अभी टोटल फॉर्म कितना फिलअप हुआ है, तो लगभग दोस्तों सवा लाख इसमें फॉर्म फिलअप हुआ है। अब आप डेट देखिएगा तो बहुत कम समय बचा हुआ है, यहाँ से आप सारा कुछ ये देख सकते हैं। और कैलेंडर अगर आप देखना चाहते हैं, बीपीएससी का वेबसाइट ओपन करने के बाद यहाँ पर लेफ्ट सेक्शन में एग्जाम कैलेंडर है, यहाँ से आप नया कैलेंडर डाउनलोड करके आप देख सकते हैं कि परीक्षा का जो कैलेंडर आप लोगों को बताए हैं 16 दिसंबर आज ही जारी किया गया। तो ऑफिशियल आप कैलेंडर देख सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों अड़सठवीं की जो नई भर्ती है उसके बारे में। तो अड़सठवीं की जो भर्ती दिया गया है दोस्तों, पिछले महीने विज्ञापन जारी किया गया और यहाँ पर सीटों की संख्या जो दो सौ इक्यासी है, जिसमें सतहत्तर सीट महिलाओं के लिए रिजर्व है। सीटों की संख्या यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है, प्रारंभिक परीक्षा से पहले यानी फरवरी से पहले जो भी सीट आएगी इसमें शामिल कर लिया जाएगा। तो पिछली बार आप देखिएगा लगभग 300 सीट जो है सड़सठवीं बीपीएससी में जुटा था अलग अलग विभागों से। तो इसमें भी कुछ और सीट आपको देखने को मिल जाएगा, सीटों की संख्या बढ़ेगी, लेकिन ये नहीं है कि बहुत अधिक बढ़ेगी, डेढ़ दो सौ तक बढ़ सकती है मैक्सिमम, यानी 400 तक जा सकती है भर्तियों की संख्या टोटल। तो आप अपनी योग्यता अनुसार इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगा गया ग्रेजुएशन, ये जो होना चाहिए फॉर्म भरने की अंतिम तिथि, अंतिम तिथि कब है, तो अंतिम तिथि जो रखा गया है दोस्तों, यहाँ से आप फॉर्म भरने का लास्ट डेट देख सकते हैं। फॉर्म भरना भराना जो शुरू हुआ है 25 नवंबर 2022 से, लास्ट डेट है 20 दिसंबर 2022। तो लास्ट डेट से पहले आप फॉर्म फिलअप कर लीजिए। और इस बार अड़सठवीं बीपीएससी में सबसे बड़ा बदलाव यही है कि निगेटिव मार्किंग होगा, टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा और सबसे अधिक जो स्टूडेंट ऑप्शन चूज किए हैं ये थर्ड ऑप्शन को। बीपीएससी की ओर से कहा गया है कि स्टूडेंट का जो यहाँ पर ऑप्शन रहेगा, जो ज़्यादा चूज करेंगे उसी अनुसार हम निगेटिव मार्किंग रखेंगे। तो निगेटिव मार्किंग भी इस बार रहने वाला है। टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा, लेकिन सबसे अधिक दिक्कत ये होगा कि ई ऑप्शन को नहीं हटाया गया है। ई ऑप्शन जैसे पहले था उसी अनुसार रहेगा।
और इसके बाद negative marking one by four, यानी चार क्वेश्चन आप गलत कीजिएगा तो एक सही का मार्क्स कटेगा। तो ये सब चीज़ें हैं। जैसे ही फॉर्म भराने का डेट कंप्लीट होगा, इसके बाद bpsc की ओर से ऑफिशियल नोटिस जारी करके बता दिया जाएगा कि निगेटिव मार्किंग का क्या कुछ क्राइटेरिया रहेगा, कैसे क्या होगा। लेकिन यही है कि ये ऑप्शन bpsc चेयरमैन की ओर से स्पष्ट कहा गया है कि नहीं हटेगा, तो आप समझिए यही कि नहीं हटेगा। बाकी यहाँ पर फॉर्म भरने का डेट बचा हुआ है, तो आप अगर भरना चाहते हैं तो भर सकते हैं। तो इस बार की जो भर्ती में टोटल फॉर्म जो फिलअप होने वाला लगभग समझिए आप दो लाख से कम ही, पिछली बार छः लाख दो हज़ार कैंडिडेट फॉर्म भरे थे और इस बार लगभग दो लाख कैंडिडेट ही फॉर्म भरेंगे, इससे कम ही कैंडिडेट की संख्या टोटल रहने वाला है। तो सारा कुछ आप देख लिए और ऑफिशियल कैलेंडर देख लिए, यहाँ से आपको सारा कुछ अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा।